नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग बीटीएससी के द्वारा Counselling की रिगार्डिंग जो निर्देश जारी किए गए हैं उन्हीं के बारे में हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं, क्योंकि बीटीएससी के बहुत सारे कैंडिडेटों को अपने Counselling का इंतज़ार है, चाहे वो BTSC ANM 10709 के कैंडिडेट हो, चाहे एक्सरे वाले कैंडिडेट हो, ईजीसी का हो या ओटी टेक्नीशियन को, इन सारे कैंडिडेटों को अपने Counselling का इंतज़ार है। और फाइनली बीटीएससी की जो Counselling का निर्देश है उनके बारे में हम लोग जानने वाले हैं कि क्या कुछ ऑफिशियली बीटीएससी के द्वारा जो Counselling के रिगार्डिंग निर्देश आए हैं। तो ये सारी अपडेट हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। तो इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, हम आपको ऑफिशियली नोटिस पर भी ले चलेंगे। और यदि आप चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, इससे आपको BTSC ANM या बीटीएससी की रिगार्डिंग और भी कोई वैकेंसी होती है या बिहार स्वास्थ्य विभाग के अपडेट होते हैं, वो सारी जानकारियाँ हम आपके साथ साझा करते रहते हैं। तो चलिए हम लोग ऑफिशियली नोटिस की तरफ बढ़ते हैं और वहाँ से सारी अपडेट्स जानते हैं। ये नोटिस देख सकते हैं जिसमें कि क्लियरली लिखा हुआ है कि Counselling में आने वाले अभ्यर्थियों के लिए सूचना एवं निर्देश। तो क्या कुछ निर्देश दिए गए हैं Counselling में शामिल होने वाले के, और जैसे कि इसका विज्ञापन संख्या आप देख सकते हैं कि जो कि अभी जो आयुष डॉक्टर की जो Counselling चल रही है, जैसे कि होम्योपैथिक का भी और भी जो भी डॉक्टर्स का वैकेंसियाँ थी, चाहे आयुष का कहे चाहे होम्योपैथी आयुष वाले थे, तो उन सारे की Counselling का जो प्रक्रिया है वो पूरा होने वाले हैं। आज उनकी प्रक्रिया पूरे हो जाएंगे और उनको लेकर निर्देश भी आए थे। तो इनके बाद किनकी Counselling होंगे वो भी हम लोग जानेंगे। पहले आप ये निर्देश जान लीजिए कि इसमें जैसे कि इसका सारा कुछ देख सकते हैं कि इसका पूरा जो और आवेदन की प्रक्रिया, इसका विज्ञापन संख्या देख सकते हैं कि छः दो हज़ार बीस ही है। तो इनको छः दो हज़ार बीस का ही वैकेंसी है और एएनएम का सात दो हज़ार बाईस है। तो आप देख सकते हैं थोड़ा सा समय तो लगता है, तो समय आप लोगों को थोड़े से देने होंगे। तो और इसमें आप देख सकते हो और बहुत सारे ऐसे भी वैकेंसी है जो बीटीएससी इनसे पहले भी क्लियर कर लेती है। तो इनमें हम यदि बात करें तो जैसे कि इसका सारा जब प्रोसेस होने के बाद जो इनकी Counselling का लिस्ट निकाला गया, Counselling लिस्ट भी हमने दिखाए थे, इसमें दस आठ दो हज़ार तेईस, दस जो अगस्त को इनकी दो पालियों में Counselling होनी है। वैसे आठ से ही शुरू है, क्योंकि इसमें विभिन्न पदों पर आयुष डॉक्टर के विभिन्न, चाहे आयुर्वेद हो और भी बहुत सारे फिजिशियन को लेकर, तो सबके लेकर Counselling का लिस्ट निकाला गया, Counselling डेट दिया गया था, सबको अलग-अलग डेट में बुलाए गए थे। आठ से दस के बीच में इनका Counselling चल रहा है, आठ अगस्त से दस अगस्त के बीच में। तो दस अगस्त की इनकी Counselling में जो भाग लिए जाएंगे उन सारे के लिए, जैसे कि इसका बिहार तकनीकी सेवा आयोग ही इसकी Counselling कर रही है और जो भी वैकेंसी रहती है उनका बीटीएससी के द्वारा ही Counselling किए जाते हैं, जो बीटीएससी का वैकेंसी रह होते हैं। तो इसके बाद यदि हम बात करें इसके निर्देश, Counselling निर्देश का, तो Counselling का ये मुख्य निर्देश है। जो जो भी कैंडिडेट Counselling कराए हैं या छूट गए हैं उनके लिए ये निर्देश जानना बहुत ज़रूरी है कि Counselling में आने वाले सभी अभ्यर्थियों को निर्देश दिया निर्देश है कि निम्नलिखित दिशा निर्देश पर अनुपालन सुनिश्चित करें कि आपको जितने भी डॉक्यूमेंट्स आपको Counselling में लगने थे वो तो लेकर आपको जाने ही थे और आपने Counselling कराए भी होंगे, जिनका पहले हुए होंगे वो करा लिए होंगे, आज भी जिनका थे वो भी करवाए होंगे, लेकिन इसमें जो छूट गए होंगे उसको लेकर आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसका निर्देश दिया गया है कि आयोग द्वारा निर्धारित तिथि को अभ्यर्थी को Counselling कराना अनिवार्य होगा। Counselling में अनुपस्थित अभ्यर्थी को पुनः Counselling कराने हेतु कोई दावा मान्य नहीं होगी। यदि आपका Counselling छूट गया है, यदि आप बीटीएससी से अपील करिएगा तो उससे आपको कोई फ़ायदा होने वाले नहीं है। यदि बीटीएससी ही आयोग के द्वारा ही कभी अगर दोबारा Counselling का डेट दिया जाता है तो आपकी हो पाएगी, नहीं तो जिनका छूट गया है उनको नहीं हो पाएगा। उसके बाद आप ये नंबर पॉइंट नाइन में आप इसका निर्देश देख सकते हैं। तो इसमें दिया गया है कि आवेदन प्रपत्र में वर्णित सभी प्रमाण पत्र, अंक प्रमाण पत्र Counselling के समय मूल रूप से प्रस्तुत करना अनिवार्य होगा। Counselling में प्रमाण पत्र नहीं प्रस्तुत करने त्रुटि हो, होने की दिशा में अगल अलग से कोई भी प्रमाण पत्र आयोग द्वारा स्वीकृति नहीं होंगे। ये सारी गलतियां हुए होंगे तो आपको इसमें जो कि मेरिट जो बनेंगे Counselling के बाद उसमें आपको जो कि पोस्टिंग किए जाएंगे तो वो उसमें आपको संलग्न नहीं किया जाएगा। तो जिनका छूट गया है उनको दोबारा मौका नहीं देने की बात कही जा रही है, आप दावा भी पेश नहीं कर सकते हैं। तो अब अगला जो Counselling होने वाले हैं, जैसे कि बीटीएससी के पास अब जो वैकेंसी बचे हुए हैं उनका एक्सरे, उसका जो Counselling करेंगे, चाहे हम बात करें एक्सरे टेक्नीशियन का, उनका भी Counselling होना है, ईजीसी का होना है और एएनएम का तो होना ही है। एएनएम को लेकर तो हम सारा अपडेट आपको बताते ही हैं। और एएनएम की यदि हम बात करें तो उनको लेकर भी जल्द आप लोगों को नोटिस देखने को मिलेंगे। इन लोगों की Counselling अब समाप्त हो गया है, तो अब किन की Counselling बीटीएससी करेंगे वो आपको ऑफिशियली नोटिस देखने को आयोग के द्वारा बहुत जल्द मिलने वाले हैं। और जिन भी जिन भी कैंडिडेटों को या जिन भी पोस्टों के लिए Counselling के लिए बुलाए जाएंगे वो सारे कैंडिडेट ये निर्देश ज़रूर जान लें कि आपको जिस डेट में Counselling के लिए बुलाए जाएंगे उस डेट में आपको उपस्थित होना अनिवार्य है, अन्यथा आपको उसमें Counselling के लिए आप दोबारा नहीं जा सकते हैं, उस डेट में आप नहीं आप उपस्थित हो पाए तो। तो ये सारे BTSC की जो Counselling के निर्देश है, इसमें और भी बहुत सारा कुछ दिया गया है, तो सारा कुछ आप इसमें देख सकते हैं। ये सारा जो Counselling के लिए लेके जाने होते हैं और ये डॉक्यूमेंट्स फॉर्मेट में रहते हैं, इनका निकाल कर इसमें सारा डाटा फिल करके उसके बाद वहाँ पर लेकर जाने होते हैं। जो भी कौन जिसका भी Counselling निकाला जाता है उसके रिगार्डिंग ये फॉर्मेट भी दिए जाते हैं आयोग के द्वारा। तो ये फॉर्मेट जिन अब जिनका Counselling होंगे इस तरह के फॉर्मेट आप लोगों को भी देखने को मिलेंगे। तो इस तरीके से और भी जो BTSC के द्वारा कोई भी नोटिस जारी किए जाएंगे तो सारा अपडेट हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.